दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में खंड सिच्छा अधिकारे प्लॉक एजूकेशन ओफीसर बीई ओ की लिए आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो टॉपिक है उत्तर प्रदेश के उर्जा संसातन इस टॉपिक से हम लोग टॉटल टॉप 50 कोशन डिसकास करेंगे इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए यदि वीडियो अच्छा लग तो वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल पर विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें पासी में आपके वेल आइकोन होगा उसको भी दवा लें इससे आने आज विद्दुद परिसक्त का गठन ये किया गया 1969 में अगला कोशन देखिए उत्तर प्रदेश विद्दुद नियामक आयोक एक्ट ये कब बना उत्तर प्रदेश विद्दुद नियामक आयोक एक्ट ये कब बना था 1998 में पुरुवांचल विद्दुद बित्रा निगम लिमिटेट का मुख्याले कहां पर है पुरुवांचल विद्धुत वित्रण निगम लिमिटेट का मुख्याले है यह कहां पर है यह है इलावाल में अगला कोश्चिन कितने मेगावार्ट तक की परियोजनाई लगू जल विद्धुत परियोजना कहलाती है 25 मेगावार्ट तक की परियोजना ये लगू जल वित्तुत परियोजना कहलाती है पाचमा कोशन देखें सहरी छेत्रों में जल वित्रण इवं बसूली हेतू फ्राइच ची विवस्ता सर प्रथम कहां लागू की गई अगला कोशन हर्दुआ गंज ता वित्त परियोजना का प्रारंब का प्रारंब हुई ये प्रारंब हुई थी सन 1942 के साथ मा कोशन गट्र प्र उत्तर प्रदेस में राज वित्त उत्पादन निगम इंट अस्तित्त उम्हें आठमा कोश्चन देखिए स्री नगर जल विद्दुत परियुजना कहां इस्तित है यह इस्तित है पौणी में आपसे जो सी आपका है यह सही हो रहेगा अगला कोश्चन वारवी योजिना में कितना अत्रिक्त विद्दुत उत्पादन का लक्ष रखा गया है तो कितना रखा गया है 16274 मेगावाट नश कोशन परिच्छा तापिये परियोजना कहां इस्तापित की गई है तो दोसमें यह इस्तापित की गई है छासी में अनपराडी परियोजना का निर्माल किस देश के सहयोग से हो रहा है जापान के सहयोग से हो रहा है 2. कौशन कोशन उत्तर प्रदेश में राष्ट्यता विद्धुनिगम के कितने केंद्र हैं ॐ तो टोटल केंद्र इसमें है । साथ ही आपको ध्यानर में रखना है 14 कौशन लेकि चंदोसी ताब विध्थूद केंदर कहां पर है चंदोसी ताब विध्थूद केंदर मुराधाबाद में है कि FIR अभण ताब विध्थूद केंदर किस देश के सैउओग से स्थापित हुआ था अगला कोशन देखिये सॉलमा रिहंद जल विद्दुत परियोजना कहा पर है शोन भद्र में अगला कोशिन देखी ओबरा जल विद्दुत केंदर किस नदी पर बनाया गया है ये बनाया गया है रिहंद अगला कोशिन माता ठीला विद्दुत ग्रहे किस नदी पर इस्तापित किया गया है यह स्तापित किया गया है वेतवा नदी पर याको ध्यान में रखना है शार्दा जल विद्दुत परियोजना किस जन्पद में है गोविन्द वल्लव सागर परियोजना यह किस चनपद में है यह सोन भद्र में 21. उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लगो जल विद्दुत नीत की गोशना कप की गई? इसकी गोशना संद 2009 में की गई? नेश प्रदेश टेहरी जल विद्दुत परियोजना किन दू राजियों की सहयुद परियोजना है? टेहरी जल विद्दुत परियोजना किन दू राजियों की सहयुद परियोजना है? उत्तर प्रदेश उत्तराघंड अगला कोश्चन मेजा ताप विद्दुत परियोजना किस जनपद में है? तॉस्त, गानपुर, बिजली परियोजना को और में रहेएं? तो दूस्तों, गानपुर बिजली परियोजना के यूंत कांपना है? रौजा में की गई अगला कोशन देखे विश्णु प्रियाग जल बिद्दूत परियोजना कहां पर इस्तापित की गई है यह इस्तापित की गई है चमोली में यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें अगला कोशन निम्न में से कौंसी तापी परियोजना निजी छेत्र की है अगला कोशन बाराता बिद्दूत ग्रहे किसके द्वारा इस्तापित किया जा रहा है तो गाइज ये इस्तापित किया जा रहा है जेपी समू के द्वारा अगला कोशन कर्चना ताप बिद्दूत किरहे कहां इस्तापित किया गया है तो गाइज ये इस्तापित किया गया है इलावाद में अगला कोशन नरोरा परियोजना उत्तर पर्देश के किस जनपद में इस्तापित है तो गाइज ये इस्तापित है बुलंद सहर में अगला कोशन उत्तर प्रदेश के किस नहर पर्योजना में सरवादिक जल विद्दुत के अंदर इस्तापित है उपरी गंगा नहर 32 कोशन रिलाइस पावर द्वारा 8000 मेगावाट की विद्दुत परयोजना कहां इस्तापित की जा रही है उत्तर पर्देश को विजली विजने के लिए निजी छेतर की पन विजली परयोजना है उत्तर आखंड में कहां इस्तापित की गई है अगला कोशन देखे भारतिये नवकरणी उर्जा विकास एजंसी की स्थापना कब की गई? अगला कोशन उत्तर प्रदेश में ब्यकल्पिक उर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश में ब्यकल्पिक उर्जा विकास संस्थान की स्थापना की गई 1983 में अगला कोशन नई सवर उर्जा नीत के तहब कब तक? 500 मेगावार्ट छमता के लिए ग्रीट स्थायोजित सोलर प्लांट स्थापित करने का उर्देश रखा गया है 2017 अगला कोशन उत्तर प्रदेश में परवाडव उर्जा केंदर स्थापित है उत्तर प्रदेश में प्रमाड उर्जा केंद्र कहां पर इस्तापित है UPPCS PT 2007 का कोश्चन है यह तो देखें तीसरा वार जो अप्सन है आपका उत्तर प्रदेश में प्रमाड उर्जा केंद्र नर्गरा में स्तापित है अगला कोश्चन देखे यूपीज से स्पेसरनेस 2014 का कोश्चन बिटला समूद और एक छेसों मेगावार्ट चमता के ताब विद्धु सेंत्र का निर्माड कहां किया जा रहा है तो कहां किया जा रहा है ये पूझा जा रहा है ये किया जा रहा है रोजा में यूपी पेसियस जी आई आई दो हजार दसका कोश्चन है कोश्चन है निम लिकित विद्धु सेंत्रों में कौन गैस आधारिक्त है ये कोड़ दिये गए आंसर यहां से आपको चूज करना है क्या अंसर होगा जिकिए पहला वारा जो अप्सन है आपका ये सहीं गएगा और और रही या और दाटरी है अँगला कोशन देखें की जडाल को कहां इसस्ताफित है तो Guys टाल को रेन्चे में इस्तापित है अगला कोशन दे यूबीपेसरश स्पेसलमेंस 2008 का कोशन ah來 this нав diary ऀनोड में इस्तिती का मुझवे कारण है इसकी निकटता चोथा वाला जो option है सक्ति के इस दोत से Nash question उत्तर परदेश सरकार ने फैसला किया है कि ताज ट्रेपोरिजियम जुन को प्रयावड़ा मित्र बद ग्रीन पावर प्रदाम करें यह ग्रीन पावर क्या है तो guys यह ग्रीन पावर है खोई पर अधारित पावर का सह उपण अगले कोश्चन की ओर बढ़ते हैं एक अगला कोश्चन क्या है सोलर धरेलू लाइट परियोजिना में कितने वाट का सोलर पैनल दिया जा रहा है सोलर धरेलू लाइट परियोजिना में कितने वाट का solar panel लगाया जाता है एक solar still light के लिए कितने वाट का solar panel लगाया जाता है 74 वाट का नेश्ट कोश्चन उत्तर परदेश में सौर फोटो वोल्टाइब पावर प्लांट का रिकरम कब से प्रारंब किया गया उत्तर परदेश में सौर फोटो पूर्जा सेंत्रों की उपलब्दता सुनश्चिक करने के उत्तर प्रदेश में किस नाम से सोलर साप खुले गए हैं आधित्त के नाम से अगेका अगे लाजोर फोटस वर्टीघट जल कितने वाटका सोलर पैनल लगाया है कि दने बार का शोलर पैनल presented लगाया है कि उत्तर-प्रदेश के किस जन्पत का चैन स्सी करीक्रम के तहत किया गया है किलाब है अगला कोश्चन देखिए कमरश्चन waste biomass power project के तहित किस में 15 मेगा बाट का प्लान इस्टापित किया गया है कितने मेगा बाट का प्लाट 신्थापित किया गया है कारी है फिरकborत अगला कोशिए उथ्धर प्रत्रक पर जंपत में, टॉप फिप्टी कोश्यन यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें सेद करें चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें पासी में आपके विल आइकाउन होका उसको भी दबा लें इससे आने वारे सारी न